अस्सलाम वालेकुम। आज हम पार्ट फोर स्टार्ट कर रहे हैं, चैप्टर नंबर फोर के, ठीक है। Adjust column with it, column को एडजस्ट करना विद it साथ, ठीक है। Some of the entries in column B are too long to fit in the column. कुछ जो कॉलम्स बी में जो कि हमें एंटर करना है और उसको फिट करना है लॉन्ग कॉलम्स में, ठीक है। You can quickly adjust the column with it to fit the longest entry. आपको इनको जल्दी एडजस्ट करना है इन कॉलम्स को और फिट करना है लॉन्गेस्ट एंट्री में। Move your mouse pointer और the line that separate column B and C. आपको अपनी माउस की जो पॉइंटर है उसको मूव करना है लाइन को सेपरेटली कहाँ पे, कॉलम बी और सी में, ठीक है। The with it interactor appears, उसके बाद विद it इंटरेक्टर अपियर्स हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद double click the column adjust to fit the longest entry. आपको डबल क्लिक करना है उस कॉलम कॉलम पे, फिर टू उसको फिट करने के लिए, ठीक है। फिल नंबर्स, आप नंबर्स को किस तरह फिल करना है। You can also fill numbers, आपने पहले भी फिल किया होगा नंबर्स, ठीक है। Type one in cell D D one, आपने टाइप वन जो है वो टाइप करना है कहाँ पे, डी सेल डी वन में, ठीक है। Grab the fill handle and drag with your mouse to highlight cell D two D twelve. आपने हैंडल फिल करना है, ठीक है, अपनी माउस के साथ उनको हाईलाइट करना है सेल डी वन से लेके डी ट्वेल्व तक, ठीक है। The numbers one fill each cell, her cell में जो है नंबर वन जो है वो फिल होके आ जाएगा, ठीक है। Click the auto fill option button, आपने ऑटो फिल ऑप्शन बटन पे क्लिक करना है। Choice the fill series radio button, आपने चॉइस कौन किसको चॉइस करना है, फिल सीरीज को चॉइस करना है। उसके बाद the cell fill as a series starting with one two three, उसके बाद सेल जो है वो फिल होना शुरू हो जाएगा सीरीज़ वन से लेके थ्री तक, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहले उन आपने ये ये आपने पहले भी फिल किया हुआ था, उसके बाद आपने वन टाइप करना था। वन टाइप करके आपने अपनी माउस के साथ जब इस लाइन को आप नीचे तक खींचोगे उसके बाद वो खुद ब खुद हर सेल में क्या आ जाएगा, वन वन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला था कि आपको फिल सीरीज़ को चॉइस करना है। चॉइस करने के बाद उस लाइन को जब आप खींचोगे तो वो वन से लेके थ्री तक खुद ब खुद फिल होके आ जाएगा। जहाँ तक आप इसको लाइन को लेके जाओगे वहाँ तक ये फिल होके आ जाएगा। जैसे कि इन्होंने ट्वेल्व मंथ लिखा था तो ये ट्वेल्व तक लेके गया है और ये ट्वेल्थ मंथ यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। वो आप नीचे पर नीचे देख सकते हैं। Here another interesting fill features, go to cell E, आपको सेल ई में जाना है। टाइप मंथ वन, आपने मंथ वन जो है वो टाइप करना है। Grip the fills handle and drag with your mouse to highlight cell E to twelve. उसके बाद आपने फिल करने के बाद अपनी माउस को साथ हाईलाइट सेल को ई वन से लेके ई ट्वेल्व तक, जिसे मैंने पहले कहा, वहाँ तक लाइन को खींच के ले जाना है। तो the cell fill in the is a series month one, month one, month two, month three and so as below. फिर उसके बाद वो फिल होके आ जाएगा सीरीज में, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रिंटेड, प्रिंट कैसे करना है? The simple simplest way to print is to click office button, highlight print on the menu that appear and the click quick print in the preview and print the document pen. एक सिंपल तरीका है, आपको क्लिक करना है ऑफिस बटन पे, हाईलाइट प्रिंट, ठीक है, मेन्यू अपेयर वहाँ पे अपेयर होके आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, क्लिक करना है क्विक प्रिंट पे, ठीक है। Print in the print preview, print print on the preview, preview में जाके एंड प्रिंट द डॉक्यूमेंट, उसके बाद डॉक्यूमेंट जो है वो प्रिंट हो जाएगा। Dot lines appear on your screen and your document print. एक डॉटेड लाइन जो है वो अपेयर हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। The dotted lines indicated the right, left, top and bottom ends of your printed pages. जो डॉट लाइंस है वो, वो लेफ्ट, राइट और टॉप बॉटम्स में आ जाएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट, आपका पेज जो है वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा जब आप किसी चीज़ को प्रिंट करते हैं तो आपकी स्क्रीन पे कुछ डॉट डॉट जो है वो ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट, ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट हो रहा होता है, ठीक है। उसके बाद आपके पेज जो है वो प्रिंट होके आ जाता है। You can also use the printed preview option in print. आपने पहले भी यूज़ किया है प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन को प्रिंट करने के लिए। When use print preview you can see on screen how your printed document will look when you print it. आप यूज़ कर सकते हैं प्रिंट प्रीव्यू को अपनी स्क्रीन पे देखने के लिए कि आपके डॉक्यूमेंट जो है वो किस तरह से प्रिंट हुआ है, ठीक है। If you click the page step button while in print preview mode, you can set set page setting such as centralize your data on the page. आप उस पर पेज स्टेप पे जब आप क्लिक करोगे उस बटन पे तो well in print preview mode, when print preview mode होगा, यू कैन सेट, आप वहाँ से अपनी पेज को सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। Such as centralize your data on the page, जो आपकी डाटा जो है वो जो पेज पे है, ठीक है। If your documents in several page long, और जब आपका डॉक्यूमेंट जो है वो लॉन्ग होगा page, you can use the next page and preview page button to move forward and backward through your computer. आप जब आपका पेज जो है वो लॉन्ग होगा तो आप क्या यूज़ करोगे, नेक्स्ट पेज और प्रीव्यूज पेज जो है बटन है वो आप यूज़ करोगे उसको फॉरवर्ड करने के लिए, मूव करने के लिए, उसके बैक बैकवर्ड your computer, ठीक है। If you check the show margins check box, जब आप चेक करोगे मार्जिन शो को, ठीक है, check box, you will see margin lines on your document. आप देख सक देखोगे कि आपके डॉक्यूमेंट्स पे कुछ मार्जिन लाइंस आया है। You can click and drag the margin markers to to increase और decrease the size of your margin. आप क्लिक करोगे उस डॉक पे उस मार्जिन मार्कर के साथ तो वहाँ पे आप अपनी मार्जिन की जो साइज़ है उसको इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। The return to Excel, click the close print preview button. उसके बाद उसको रिटर्न करने के लिए एक्सेल में तो आप क्लिक करोगे क्लोज प्रिंट प्रीव्यू बटन को। You click the print button when you are ready to print. जब आप प्रिंट बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी प्रिंट जो है वो रेडी हो जाएगा। The print dialog box appear, print dialog box appear हो जाएगा। You can choice to print the entire worksheet और स्पेसिफिक पेजेस। आप चॉइस करोगे उस प्रिंट को तो आपका वर्कशीट जो है वो प्रिंट होगा आ जाएगा। If you want to print specific page, जब आप स्पेसिफिक पेज को प्रिंट करना चाहते हो तो enter the page number in the form and to fill. आप पेज नंबर वहाँ पे पेज नंबर एंटर करोगे इन दी फॉर्म, फॉर्म से लेके टू तक फिल करना है। You can enter the number of copies you want to print in the number of copies fill. आप कितने नंबर्स ऑफ कॉपीज़, कितने कॉपीज़ आप निकालना चाहते हो आप वहाँ पे लिखोगे, ठीक है।
ये यहाँ पे है, ठीक है। प्रिंट प्रीव्यू, प्रिंट प्रीव्यू में जाके आप कितने नंबर्स ऑफ, जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आ जाता है एक बॉक्स, वहाँ पे आपने लिखना है कि कितना पेज आपको चाहिए, ठीक है। क्लिक द ऑफिस बटन, आपने ऑफिस बटन पे क्लिक करना है। मेन्यू अपेयर, एक मेन्यू अपेयर हो जाएगा। Highlight print, highlight print, the preview and print document pane appear, एक प्रीव्यू और प्रिंट डॉक्यूमेंट पेन जो है वो अपेयर हो जाएगा। क्लिक प्रिंट प्रीव्यू, उसके बाद प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करना है। The print preview windows appear with your documents in the centre, वो विंडो पे आ जाएगा print preview with your documents, आपके डॉक्यूमेंट के साथ सेंटर में, ठीक है। सेंटर योर डॉक्यूमेंट, आपके डॉक्यूमेंट जैसे कि यहाँ पे सेंटर है, मैंने बोला था कि आपको कितने पेज चाहिए, जैसे कि लेफ्ट, राइट, बॉटम, फॉरवर्ड, ये सब, ठीक है। Click the page setup button in the print group, आपने इसको पेज को सेटअप करना है प्रिंट ग्रुप में से, ठीक है। In the page setup dialog box appear, एक डायलॉग बॉक्स पेज सेटअप का एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। चॉइस द मार्जिन टाइप, आपने मार्जिन टाइप को चॉइस करना है। उस ये देखो यहाँ पे जैसे कि मैंने बोला था इनको सेटअप करने के लिए यहाँ पे मार्जिन, मार्जिन है, वहाँ पे आपने क्लिक टाइप करना है, ठीक है। Click the horizontal check box, आपने हॉरिजॉन्टल चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, ठीक है। Excel center your data horizontally, आपका एक्सेल का जो डाटा है वो किस तरह में आ जाएगा, हॉरिजॉन्टली में आ जाएगा। Click the vertical check box, आपने वर्टिकल चेक बॉक्स पे क्लिक करना है। Excel center your data vertically, जब फिर वो डाटा एक्सेल का जो डाटा है वो एक्सेल सेंटर का जो डाटा है वो आपका वो वर्टिकली आ जाएगा। फिर उसके बाद क्लिक ओके, उसके बाद आपने ओके करना है। The page dialog box close, page setup का जो डायलॉग बॉक्स है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। Print, click the print button, the print dialog box appear. जब आप प्रिंट बटन पे क्लिक करोगे एक प्रिंट डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। Click down arrow next to the name field and select the print to which you want to print. फिर आप वहाँ पे क्लिक करोगे जिससे आप प्रिंट उस नए फील्ड नाम नेम ऑफ फाइल को, ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद उसे आप जिससे जिस डॉक्यूमेंट्स को भी आप प्रिंट करना चाहते हो, ठीक है, उस पर आप क्लिक करोगे। क्लिक ओके, उसके बाद उस पेज को सिलेक्ट किया, उसको अच्छी तरह से मर्जन करने के बाद उसको उसके बाद आपको ओके करना है, ठीक है। जहाँ जिस पेज को भी आपने प्रिंट करना है वो कर्सर वहाँ पे रख के आपने क्लिक ओके करना है। Excel send your worksheet to printer, उसके बाद आपका जो वर्कशीट है वो प्रिंट होके आ जाएगा। एक्सेल का जो वर्कशीट है वो आपको प्रिंट होके आ जाएगा।
इस तरह से ये चैप्टर नंबर फोर्थ कंप्लीट हो गया। खुदा हाफिज़।